हेलो फ्रेंड्स, हम राजस्थान की कृषि पढ़ रहे थे। विभिन्न फसलें हमने पढ़ ली थी। अब हम विभिन्न फसलों की किस्में पढ़ेंगे, जिसमें पहला है गेहूं। गेहूं की किस्म है तीन हजार सतहत्तर, तीन हजार सात सौ पैंसठ, कोटा फार्मी, सरबती, लोकवान, कल्याण सोना, छोटी लरमा, सोना दो सौ सत्ताईस, कोहिनूर, ट्रिटिकम वलगेपर। ये आप याद रखें, ट्रिटिकम वलगेपर ये गेहूं की किस्म है। तीन हजार सतहत्तर, तीन हजार सात सौ पैंसठ, कोटा फार्मी, सरबती, लोकवान, कल्याण सोना, छोटी लरमा, सोना दो सौ सत्ताईस, कोहिनूर और ट्रिटिकम वलगेपर। राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादन गेहूं का गंगानगर में होता है, इसलिए गंगानगर को धान का कटोरा कहते हैं। राजस्थान में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर में होता है। मक्का, मक्का की किस्में हैं माही कंचन, माही धवल, सरिता, नवजोत, हिमालय, दक्कन, विजयाबस्ती और शंकर। मक्का की किस्में हैं माही कंचल, माही धवल, सरिता, नवजोत, हिमालय, दक्कन, विजयाबस्ती और शंकर। मक्के का सर्वाधिक उत्पादन चित्तौड़ और भीलवाड़ा में होता है। मक्के का सर्वाधिक उत्पादन चित्तौड़ और भीलवाड़ा में होता है, जबकि गेहूं का कहाँ होता है? गंगानगर में। मक्के का होता है चित्तौड़ और भीलवाड़ा में। मक्का अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में स्थित है। मक्का अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में स्थित है और बांसवाड़ा में डब्ल्यू एक सौ छब्बीस मक्के की किस्म का विकास हुआ। बांसवाड़ा में डब्ल्यू एक सौ छब्बीस किस्म की मक्की का विकास हुआ। मक्के के हरी पत्तियों के चारे को साइलेज कहते हैं। मक्के के हरी पत्तियों के चारे को साइलेज कहते हैं, जबकि सूखे चारे को कड़प कहते हैं। मक्का में क्या रोग होता है? सफेद धारीदार रोग होता है। मक्के में रोग होता है सफेद धारीदार रोग, जबकि गेहूं में कौन सा रोग होता है? काली बाली या काला स्मट रोग होता है। गेहूं की फसल के लिए हानिकारक जीवाणु है स्तूपा, चेम्पा और हरदा। ये गेहूं की फसल के लिए हानिकारक जीवाणु है स्तूपा, चेम्पा और हरदा। अब आती है चावल। चावल की किस्में हैं माही सुगंधा, परमल, एनपी एक सौ तीस, बासमती, जलजीरा और कमोद। ये हैं चावल की किस्में। माही सुगंधा याद रखें, मक्के की किस्म है माही कंचल और माही धवल, जबकि चावल की किस्म है माही सुगंधा।
माही सुगंधा चावल की किस्म है, जबकि माही कंचल और माही धवल मक्के की किस्म है। चावल का सर्वाधिक उत्पादन हनुमानगढ़ में होता है, गेहूं का तो गंगानगर में, मक्का का चित्तौड़ भीलवाड़ा में और चावल का होता है हनुमानगढ़ में। चावल में रोग होता है खेरा रोग, चावल में रोग होता है खेरा रोग और मक्के में रोग होता है सफेद धारीदार, गेहूं में काली बाली या काला स्मट रोग और चावल में होता है खेरा रोग। चावल एकमात्र खाद्यान्न फसल है जो रोपण कृषि के अंतर्गत आती है। चावल एकमात्र खाद्यान्न फसल है जो रोपण कृषि के अंतर्गत आती है। अब है बाजरा। राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादित होने वाली और बोई जाने वाली खाद्यान्न फसल कौन सी है? बाजरा। बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन होता है बाड़मेर और जयपुर में। बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन होता है बाड़मेर और जयपुर में। बाजरे में रोग होता है हरित बाली और सूखा रोग। बाजरे में रोग होता है हरित बाली और सूखा रोग। बाजरे की किस्में कौन सी हैं? एम एच एक सौ उनसत्तर और संकर। एम एच एक सौ उनसत्तर और संकर। जो जो की किस्म है R D one three one. ये जो की किस्म है R D one three one और जो का सर्वाधिक उत्पादन होता है जयपुर और उदयपुर में। अब आता है जवार। जवार की किस्म है S P ninety six. S P ninety six तो है जवार और R D one three one है जो। जवार का उपनाम क्या है? गरीब की रोटी या सोरगम। गरीब की रोटी या सोरगम जवार को कहा जाता है। जवार का सर्वाधिक उत्पादन अजमेर और कोटा में होता है। जवार का सर्वाधिक उत्पादन अजमेर और कोटा में होता है। जवार की हरी पत्तियों के चारे को चरी कहते हैं। जवार की हरी पत्तियों के चारे को चरी कहते हैं। जवार अनुसंधान केंद्र वल्लभ नगर उदयपुर में स्थित है, जबकि मक्का अनुसंधान केंद्र कहाँ था? बांसवाड़ा में। और जवार अनुसंधान केंद्र वल्लभ नगर उदयपुर में स्थित है। अब आता है तंबाकू। तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन झुंझुनू, अलवर और जालोर में होता है। तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन झुंझुनू, अलवर, जालोर में होता है। तंबाकू की किस्म है निकोटिना टुबेकम। ये किस्म किसकी है? तंबाकू की, निकोटिना टुबेकम। तंबाकू में रोग होता है मोजेक रोग। तंबाकू में रोग होता है मोजेक रोग। तंबाकू अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? रामागुंडी, आंध्र प्रदेश में। तंबाकू अनुसंधान केंद्र स्थित है रामागुंडी, आंध्र प्रदेश में। और इस तंबाकू अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? राजमहेंद्री। राजमहेंद्री तंबाकू अनुसंधान केंद्र रामागुंडी, आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब आती है अफीम।
अफीम पूर्णतः सरकारी नियंत्रण में बोई जाने वाली फसल है। अफीम पूर्णतः सरकारी नियंत्रण में बोई जाने वाली फसल है। अफीम का सर्वाधिक उत्पादन होता है चित्तौड़ में। अफीम का सर्वाधिक उत्पादन होता है चित्तौड़ में, जबकि तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन झुंझुनू, अलवर, जालोर में होता है। अब आती है कपास। कपास का जन्म स्थान सिंधु नदी तंत्र को माना जाता है। कपास का जन्म स्थान सिंधु नदी तंत्र को माना जाता है। तीन प्रकार की कपास राजस्थान में बोई जाती है। देसी कपास उदयपुर, चित्तौड़, झालावाड़, बांसवाड़ा में। देसी कपास कहाँ बोई जाती है? उदयपुर, चित्तौड़, झालावाड़ और बांसवाड़ा में। जबकि अमेरिकन कपास गंगानगर, हनुमानगढ़ में। अमेरिकन कपास गंगानगर और हनुमानगढ़ में। मालवी कपास कोटा, बूंदी, टोंक में बोई जाती है। मालवी कपास कोटा, बूंदी, टोंक में बोई जाती है। कपास को स्थानीय भाषा में बनिया कहते हैं। कपास को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? बनिया कहते हैं। कपास की फसल के लिए रात्रिकालीन रिमझिम बारिश सर्वाधिक लाभदायक होती है। कपास की फसल के लिए रात्रिकालीन रिमझिम बारिश सर्वाधिक लाभदायक होती है। ओले पड़ना हानिकारक होता है। और कपास में कौन सा रोग होता है? काला सड़न रोग। ये कपास में काला सड़न रोग होता है। और ये आप याद रखें कि कपास की फसल को कौन सा कीट सर्वाधिक नुकसान पहुंचाता है? तो बाल बीविल कीट कपास की फसल को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाता है। अब आता है गन्ना। गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर में होता है। गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर में होता है। गन्ने की फसल में अधिक तापमान और अधिक जल की आवश्यकता होती है। गन्ने की फसल में अधिक तापमान और अधिक जल की आवश्यकता होती है। गन्ने की फसल को एक बार बोने पर तीन बार उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। गन्ने की फसल को एक बार बो दिया तो उसके बाद उससे तीन बार उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। गन्ने में कौन सा रोग होता है? लाल सड़न रोग। गन्ने का रोग है लाल सड़न रोग। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर, तमिलनाडु। केंद्रीय से याद रखें, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर, तमिलनाडु। जबकि राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनऊ, उत्तर प्रदेश। केंद्रीय तो कोयम्बटूर में है, जबकि राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र लखनऊ, उत्तर प्रदेश। अब आता है सरसों।
सरसों का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर में होता है। सरसों का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर में होता है। केंद्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में स्थित है। केंद्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में स्थित है। इंजन छाप तेल का कारखाना भरतपुर में स्थित है। केंद्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर, इंजन छाप तेल का कारखाना भरतपुर में। सरसों की खल से बिजली बनाने का कारखाना अलवर में स्थित है। यह आप याद रखें कि सरसों की खल से बिजली बनाने का कारखाना अलवर में स्थित है। सरसों की सबसे बड़ी मंडी सुमेरपुर पाली में स्थित है। सरसों की सबसे बड़ी मंडी सुमेरपुर पाली में स्थित है। और सरसों की किस्में कौन कौन सी हैं? वर्णा, पूसा, दुर्गामणि, कल्याणी और रोहिणी। ये सरसों की किस्में हैं। वर्णा, पूसा, दुर्गामणि, कल्याणी और रोहिणी। राजस्थान में वर्णा किस्म की सरसों सर्वाधिक बोई जाती है। राजस्थान में वर्णा किस्म की सरसों सर्वाधिक बोई जाती है। अब आता है मूंगफली। मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन बीकानेर और जयपुर में होता है। मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन बीकानेर और जयपुर में होता है। लूणकरणसर बीकानेर को राजस्थान का राजकोट कहते हैं। लूणकरणसर बीकानेर राजस्थान का राजकोट कहलाता है, क्योंकि राजकोट गुजरात में मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन होता है। राजस्थान में सर्वाधिक चंद्रा किस्म की मूंगफली का उत्पादन होता है। राजस्थान में सर्वाधिक चंद्रा किस्म की मूंगफली का उत्पादन होता है। और मूंगफली का रोग क्या है? टिक्का या सफेद लट रोग। मूंगफली में टिक्का या सफेद लट रोग लग जाता है। अब आता है सोयाबीन। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन बारह झालावाड़ में होता है। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन बारह झालावाड़ में होता है। सोयाबीन को सर्वप्रथम कृषि अनुसंधान केंद्र बोरखेड़ा कोटा में बोया गया था। यह आप याद रखें कि सोयाबीन को सर्वप्रथम किस अनुसंधान केंद्र में बोया गया था? तो बोरखेड़ा कोटा में बोया गया था। सोयाबीन अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में स्थित है और मक्का अनुसंधान केंद्र भी कहाँ था? बांसवाड़ा में। सोयाबीन का उपनाम क्या है? गरीब का मांस। सोयाबीन का उपनाम है गरीब का मांस। सोयाबीन में सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा होती है। सोयाबीन में सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा होती है। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा सबसे कम सोयाबीन में ही पाई जाती है। एक तो सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा भी सोयाबीन में और सबसे कम कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी सोयाबीन में पाई जाती है। अब आता है रतनजोत। रतनजोत का उपनाम है होहोबा, जोजोबा।
जेट्रोपा, जोहोबा, जोजोबा, जेट्रोपा, पीला सोना, एकलिंग पौधा। एकलिंग पौधा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एक वर्षीय पौधा है, इसलिए इसे एकलिंग पौधा कहते हैं। रतनजोत का वैज्ञानिक नाम है साइमंडेशिया चाइनेंसिस। रतनजोत का वैज्ञानिक नाम क्या है? साइमंडेशिया चाइनेंसिस। रतनजोत का उत्पत्ति स्थान है मेक्सिको, कैलिफोर्निया और एरिजोना का सोनारल मरुस्थल। रतनजोत का उत्पत्ति स्थान है मेक्सिको, कैलिफोर्निया और एरिजोना का सोनारल मरुस्थल। रतनजोत को राजस्थान में उन्नीस सौ पैंसठ में काजरी द्वारा लाया गया था। राजस्थान में रतनजोत को उन्नीस सौ पैंसठ में काजरी द्वारा लाया गया था। राजस्थान में रतनजोत के दो फार्म इजराइल की मदद से एजोर्प द्वारा स्थापित हैं। वर्तमान में राजस्थान में रतनजोत के दो फार्म हैं जो इजराइल की मदद से एजोर्प द्वारा स्थापित हैं। पहला फार्म है फतेहपुर सीकर में और दूसरा है ढूंढ जयपुर में। तो रतनजोत के दो फार्म फतेहपुर सीकर में और ढूंढ जयपुर में। रतनजोत के तेल का उपयोग व्हेल मछली के विकल्प के रूप में होता है। रतनजोत के तेल का उपयोग ब्लू व्हेल मछली के विकल्प के रूप में होता है और रतनजोत के तेल का गलनांक और क्वथनांक अधिक होता है। रतनजोत के तेल का गलनांक और क्वथनांक अधिक होता है। अब आता है अरंडी। अरंडी का सर्वाधिक उत्पादन जालोर में होता है। अरंडी का सर्वाधिक उत्पादन जालोर में होता है। सर्वाधिक तेल की मात्रा अरंडी के बीजों में होती है। सर्वाधिक तेल की मात्रा अरंडी के बीजों में होती है। अब आता है अलसी। अलसी का सर्वाधिक उत्पादन नागौर में होता है। अलसी का सर्वाधिक उत्पादन नागौर में होता है। मानव ने सर्वप्रथम अलसी के रेशे से कपड़ा बनाया था। यह आप याद रखें कि मानव ने किस फसल से सर्वप्रथम कपड़ा बनाया था, तो अलसी के रेशे से कपड़ा बनाया था। अब आता है चना। चना सर्वाधिक होता है चूरू और हनुमानगढ़ में। चना सर्वाधिक होता है चूरू हनुमानगढ़ में। और चने का उपनाम क्या है? घोड़ा दाल। घोड़े को खिलाई जाती है ये चना दाल, इसलिए इसका उपनाम है घोड़ा दाल। चने का रोग है झुलसा रोग। चने में झुलसा रोग होता है। और चने की किस्में कौन कौन सी हैं? सम्राट और वरदान। सम्राट और वरदान चने की किस्में हैं। अब आता है मटर। मटर की फसल में सर्वाधिक मात्रा में राइबोजियम जीवाणु पाया जाता है। सभी फसलों में राइबोजियम जीवाणु पाया जाता है, लेकिन सर्वाधिक मात्रा में राइबोजियम जीवाणु मटर की फसल में पाया जाता है।
अब राजस्थान में खजूर के फार्म कहाँ स्थित हैं? जैसलमेर और बीकानेर में। खजूर के फार्म जैसलमेर और बीकानेर में स्थित हैं। खजूर की किस्में कौन कौन सी हैं? हिलावी और मेंजुल। ये हिलावी और मेंजुल खजूर की किस्में हैं। खजूर की टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला जोधपुर में प्रस्तावित है। खजूर की टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला जोधपुर में प्रस्तावित है। अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी नवाचार और प्रशिक्षण केंद्र जयपुर में स्थित है और नीदरलैंड के सहयोग से स्थापित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी नवाचार और प्रशिक्षण केंद्र जयपुर में नीदरलैंड के सहयोग से स्थापित किया गया है। बेर अनुसंधान केंद्र और खजूर अनुसंधान केंद्र बीकानेर में 1978 में स्थापित किया गया। बेर और खजूर अनुसंधान केंद्र बीकानेर में 1978 में स्थापित। खजूर वृक्ष का प्रमुख रोग क्या होता है? ग्रेफियोला या पत्ती धब्बा रोग खजूर वृक्ष का प्रमुख रोग है। तो आप याद रखें कि ग्रेफियोला पत्ती धब्बा रोग किसमें होता है? खजूर वृक्ष में। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर में। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा जयपुर में। केंद्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़ गंगानगर में, जो कि रूस की सहायता से 15 अगस्त 1956 को स्थापित किया गया था। केंद्रीय कृषि फार्म सूरतगढ़ गंगानगर रूस की सहायता से 15 अगस्त 1956 को स्थापित किया गया था। यह एशिया का सबसे बड़ा कृषि फार्म है, सूरतगढ़ गंगानगर। अब आता है केंद्रीय कृषि फार्म जैतसर गंगानगर। जैतसर गंगानगर सूरतगढ़ कृषि फार्म के अधीन कनाडा के सहयोग से स्थापित किया गया था। सूरतगढ़ गंगानगर तो रूस की सहायता से और जैतसर गंगानगर कनाडा की सहायता से। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी संस्थान जोधपुर में है। केंद्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र तो दुर्गापुरा जयपुर में, जबकि केंद्रीय शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी संस्थान जोधपुर में है। राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर का नया नाम 4 जून 2009 से स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय कर दिया गया है। ये क्वेश्चन अभी एलडीसी में, एलडीसी एग्जाम में आया था, वापस एग्जाम हुए थे एलडीसी के, उसमें कि राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर का नया नाम है स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय। निजी क्षेत्र की पहली कृषि मंडी हाड़ौती के केथुन में ऑस्ट्रेलिया की एडब्ल्यूबी कंपनी के सहयोग से 2005 में प्रारंभ की गई थी। निजी क्षेत्र की पहली कृषि मंडी हाड़ौती के केथुन में ऑस्ट्रेलिया की एडब्ल्यूबी कंपनी के सहयोग से 2005 में प्रारंभ की गई थी।
राजस्थान सहकारी डेयरी फेडरेशन आरसीडीएफ का सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म कहाँ है? रोजड़ी बीकानेर में। राजस्थान सहकारी डेयरी फेडरेशन आरसीडीएफ का सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म है रोजड़ी बीकानेर में। नानता कृषि अनुसंधान केंद्र स्थित है कोटा में। नानता कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? कोटा में। यहाँ पर इफ्को द्वारा राजस्थान के पहले और देश के दूसरे कृषि कियोस्क की स्थापना की गई है। नानता कृषि अनुसंधान केंद्र कोटा में स्थित है, जहां पर इफ्को द्वारा राजस्थान के पहले और देश के दूसरे कृषि कियोस्क की स्थापना की गई है। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तबीजी अजमेर में। ये आप याद रखें, कई बार आ चुका है क्वेश्चन। राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तबीजी अजमेर में। राजस्थान की पहली किसान कंपनी का गठन बकानी झालावाड़ में किया गया है। राजस्थान की पहली किसान कंपनी का गठन बकानी झालावाड़ में किया गया है। कांगणी, कांगणी क्या होती है? दक्षिणी राजस्थान के गरीब और आदिवासी बाहुल्य शुष्क क्षेत्रों की फसल है कांगणी। कांगणी सूखे की स्थिति में पशुओं के लिए चारा प्रदान करती है। अब है लिलोण। लिलोण क्या है? रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाई जाने वाली सेवण घास का स्थानीय नाम है लिलोण। रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाई जाने वाली सेवण घास का स्थानीय नाम है लिलोण। अब आती हैं प्रमुख कृषि मंडियां। किन्नू मंडी गंगानगर में, प्याज मंडी अलवर में, लहसुन मंडी छबड़ा बारा में, काजरी आफरी जोधपुर में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसाठ में हुई थी। शुष्क वन अनुसंधान केंद्र जोधपुर में, इसबगोल मंडी भीनमाल जालोर में, टिंडा मंडी शाहपुरा जयपुर में, मेहंदी मंडी सोजत पाली में। उन्नीस सौ छियासठ में काजरी को केंद्रीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन किया गया था। उन्नीस सौ छियासठ में काजरी को केंद्रीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन किया गया था। अब कृषि विकास की संस्थाएं कौन कौन सी हैं? राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ लिमिटेड, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। राजस्थान राज्य भंडारण निगम, इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। ये याद रखें। राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी।
और काजरी की स्थापना उन्नीस में जोधपुर में हुई थी और उन्नीस में काजरी को केंद्रीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन किया गया था। और डिलाइट्स ऑफ डायबिटिक किसे कहा जाता है? मशरूम को कहा जाता है। यह आपका कृषि का टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.